नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Dr. Chirag Bhandari और मैं एक एंड्रोलॉजिस्ट हूं। मैं आज आपको बताऊंगा कि Sperm Test क्या होता है और उसे कैसे किया जाता है। Sperm Test कब करते हैं हम? जब अगर किसी कपल को इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम हो, बच्चा नहीं हो रहा है, तो जो हस्बैंड है उनका sperm का एनालिसिस किया जाता है। Sperm Test करने के लिए ये एक स्टेराइल कंटेनर होता है जिसमें आपको sperm डिपॉजिट करना होता है मैस्टरबेशन से या फिर इंटरकोर्स से, विड्रॉल मेथड्स से। इसके अंदर आपको 2 से 3 दिन का एब्सटिनेंस पीरियड, मतलब कि 2 से 3 दिन तक आपको इजैकुलेट नहीं करना है और फिर ये Sperm Test करना होता है। Sperm Test करने से पहले आपको आपके जो पेनिस है उसको अच्छी तरह से साफ़ करना पड़ता है पानी से केवल, या फिर बीटाडिन से आप साफ़ कर सकते हो और फिर उसको वापस पानी से साफ़ कर सकते हो। बीटाडिन रहना नहीं चाहिए कहीं पर भी आसपास पेनिस पे। और उसके बाद में आप मैस्टरबेशन के थ्रू, अ, पूरा का पूरा जो सीमन जो निकलता है वो आपको इस कंटेनर के अंदर डालना होता है। अगर बाय चांस, अ, कम, अ, गिर जाता है तो आपको ये मेंशन भी करना पड़ता है कि ये इतना गिर गया है। तो इसको फिर हम लेबोरेटरी में एनालिसिस करते हैं और फिर इससे पता चलता है कि आपका sperm काउंट, मोटिलिटी, मॉर्फोलॉजी कैसी है। तो ये है Sperm Test के बारे में। और इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरे से जुड़ सकते हो मेरे व्हाट्सएप पे या फिर मेरे यूट्यूब चैनल पे।